अपने मूविंग एवरेज के कॉन्सेप्ट को कंटिन्यू करेंगे और आज के सेशन में मूविंग एवरेज को एक अलग नज़रिए से देखने की कोशिश करेंगे। आप लोग मूविंग एवरेज को देखिए तीन तरीके से यूज़ किया जाता है, ट्रेडिंग के पर्पज़ से, स्विंग के पर्पज़ से और इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से। ट्रेडिंग भी दो तरीके से होती है, इंट्राडे ट्रेडिंग या पोजिशनल। स्विंग भी आपको इक्विटी में करते हैं या एफएनओ और बेसिकली फ्यूचर्स में या हेज करके आप स्विंग कर सकते हैं, ठीक है। इक्विटी में आप इन्वेस्टमेंट और स्विंग दोनों एक साथ कर सकते हैं। तो आपको एवरेजेस को, यूजेस को समझना होगा कि कब कौन से औसत को यूज़ करें। जैसे आपको पता होगा कि एवरेज बेसिकली आप लोग जो जानते हैं तीन तरीके से समझते हैं, S M A simple moving average, E M A exponential moving average और तीसरा होता है W M A weightage moving average. ऐसा नहीं है तीन ही एवरेज है। मैं जिस आज एवरेज पे बात करूंगा ये तीन एवरेज का ही एक और पार्ट होते हैं, इनके भी कुछ पार्ट होते हैं। जैसे सिंपल मूविंग एवरेज का एक पार्ट है टी एम ए, ठीक है, और इसी को अगर आप लोग एक्सपोनेंशियल में यूज़ करें तो उसको हम कह देते हैं टी ई एम ए, है ना। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रिपल मूविंग एवरेज। ये ट्रिपल मूविंग एवरेज क्या होता है, बेसिकली ये एक टाइम फ्रेम का औसत होता है जिसको हम लोग चौदह इक्कीस पैंतीस के औसत से समझते हैं। चौदह इक्कीस पैंतीस क्या होता है, ये एक एक टर्मोलॉजी को अब मैं आज के सेशन में क्लियर करूंगा और ये बताऊंगा। जैसे कल जो मैंने सेशन किया, अब कई लोग उसमें कमेंट कर रहे थे, मैं आपके कमेंट्स के पहले डाउट क्लियर कर दूं। कई लोग बोल रहे थे कि 10 और 21 का औसत क्या उपयोग किया जा सकता है 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर? मैं बोलता हूं नहीं। आप बोलेंगे 10 और 21 का औसत उपयोग किया जा सकता है क्या 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर? मैं बोलता हूं नहीं। सिर्फ आवरली और डेली टाइम फ्रेम पर जाके यूज कीजिए। कल जब देखिए, आप लोग बहुत चीज़ों को ध्यान से सुना कीजिए। कल जब मैं सेशन किया, जिन लोगों ने कल का वीडियो नहीं देखा है, इस पूरे सेशन को कंप्लीट करने के बाद कल के सेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम में मिल जाएगा। टेलीग्राम को ज्वाइन कर कर आप हमसे भी जुड़ जाएंगे और वहीं पर आपको मूविंग एवरेज जो कल मैंने वीडियो बनाया उससे उसको आप वहां पे जाकर देख भी सकते हैं। देखिए मैंने आपको क्या बोला, आवरली टाइम फ्रेम पर 21 का मूविंग एवरेज क्यों वैलिड करता है? क्योंकि ये पिछले तीन दिन के औसत को बता रहा है, तीन दिन के औसत के साथ चौथे दिन के लास्ट तीन घंटे के औसत को साथ लेकर बता रहा है। 21 का औसत डेली के टाइम फ्रेम पर क्या दर्शा रहा है? ये पिछले लगभग लगभग एक महीने के औसत भाव को दर्शा रहा है। इस वजह से ये डेली और आवरली टाइम फ्रेम पर इतना इफेक्टिव है। अब आप पूछिए कि पाँच मिनट या पंद्रह मिनट पर ट्रेड करूं, देखिए करने को आप कर सकते हैं। अब एफिशिएंसी की बात आती है ना, जब आप आवरली टाइम फ्रेम पर ट्रेड करेंगे तो आप 400 ट्रेड कीजिए और 400 में से 20 भी ट्रेड गलत हो जाए तो बहुत मुश्किल होता है, रेयर केस है। और वहीं पर अगर आप पाँच या दस मिनट के टाइम फ्रेम पर चले गए तो यही 400 ट्रेड में से आपकी 320 ट्रेड सही होंगे। ये एक हाई एक्यूरेसी सेटअप हुआ। लेकिन अभी एज अ बिगनर आप इतने कॉन्फिडेंशियल नहीं हैं कि आप ये 70-80 जो ट्रेड गलत होंगे इनके साथ आप बियर करके अपने पोजीशंस को हैंडल कर पाए, ये बात होती है। तो शुरुआत में जब आप ट्रेड करें तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आप समझते नहीं है बेहतर, है ना। अभी टाइम फ्रेम को आप उतना बेहतर रिस्पेक्ट नहीं देते अपने टारगेट को लेकर, तो वो चीज़ें यहाँ पर आपको बहुत ट्रिगर करती हैं। तो आपको शुरुआत जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपको ऐसे प्राइस एक्शन पे करनी चाहिए जो बहुत हाई एक्यूरेसी रखते हैं। बहुत हाई एक्यूरेसी का मतलब है कि आप 50 ट्रेड कीजिए तो उसमें 45 बार सही हुई है, 46 बार सही हुई है, इस तरीके से। तो वो चीज़ें मैंने आपको टाइम फ्रेम के साथ बताई, आवरली और डेली टाइम फ्रेम के लिए है वो पर्टिकुलर, ठीक है। उस पर आप यूज़ कीजिए बहुत अच्छे से। देखिए हैजिंग आप करेंगे आवरली टाइम फ्रेम पर, बहुत रेयर केस होगा कोई कोई लॉस चला जाए। 400 ट्रेड कीजिए, 400 में एक भी ट्रेड गलत होने का रेयर केस होगा, क्योंकि आपको बहुत अच्छे से पता है हैजिंग में जब आप पोजीशन को लेते हैं उसको एडजस्ट करना कितना आसान होता है। क्लासेस में आप लोग सारी चीज़ें सीखते हैं। देखिए आज मैं बात करने वाला हूं टी एम आर पे। ये कॉन्सेप्ट मैंने क्लियर, कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि बायर और सेलर का एवरेज कैसे निकालते हैं। जिन लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने नीचे कमेंट सेक्शन में जवाब दिया, देखकर अच्छा लगा कि आप लोग चीज़ों को सीखते हैं और सीखने के बाद याद भी रखते हैं। हालांकि मैं भी आपको रिवाइज कराता रहता हूँ। जिन लोगों को नहीं पता है, आज के सेशन के एंड में मैं आपको बताऊंगा बायर सेलर का एवरेज कैसे निकालते हैं, ठीक है। और इस सेशन को पूरे ध्यान से देखिएगा। एक क्वेश्चन मैं आपसे आज भी पूछूंगा जिसका जवाब मैं अगले वीडियो में दूंगा। हालांकि वो क्वेश्चन का रिप्लाई पहले मैं उस पर एक सेशन कर चुका हूं, जिन लोगों ने देखा होगा वो उसका जवाब कमेंट सेक्शन में देंगे, ठीक है। देखिए समझिए ध्यान से, एक एक कॉन्सेप्ट को बहुत ध्यान से सुनिएगा। अभी मार्केट में आप बहुत र्यूमर्स सुन रहे होंगे इस तरीके की कि बाजार में बहुत बड़ा डिप आने को है, प्राइस में बहुत बड़ी बिकवाली होगी। और जैसा कि हम लोग एक साइकिल सेक्टोरल जो इन्वेस्टमेंट होते हैं उसमें देख भी रहे हैं, साइकिल टाइम साइकिल जिसको हम कहते हैं, कि स्मॉल कैप और मिड कैप में बहुत बड़ी बिकवाली है अभी। स्मॉल कैप में एक डेढ़ महीने से बिकवाली है। मैं लगातार आप लोगों को बोल रहा हूँ स्मॉल कैप और मिड कैप में अगर आपके इन्वेस्टमेंट है तो वो समय 2021 से लेकर ये 2024 की शुरुआत तक खत्म हो गया। दिसंबर की सीरीज थी जब खत्म हो रहा था, उसी समय से मैं आपसे बोल रहा हूं कि प्राइस यहां से मिड कैप स्मॉल कैप में एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आएगी, तो वो प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। तो बाजार में क्या कहा जा रहा है कि इंडेक्स निफ्टी और बैंक निफ्टी बहुत करेक्ट करेंगे, पंद्रह बीस पच्चीस तीस परसेंट के करेक्शन आएंगे और बहुत सारी चीजें। तो जो आज मैं कॉन्सेप्ट आपको बताने वाला हूं वो एवरेज का ऐसा कॉन्सेप्ट है कि आप एक अंदाजा लगा लेंगे कि फर्दर आपको क्या एक अपॉर्चुनिटी देखना है। कई लोग अपना पोर्टफोलियो बेच रहे हैं, बताइए पोर्टफोलियो बेचने से गलत कोई बात बाजार में हो सकती है क्या? जो लोग अपना पोर्टफोलियो सेल कर रहे हैं बाजार में फियर के डर से, डर तो बाजार में हर एक डेढ़ साल में आएगा, ऐसे आप कब तक पोर्टफोलियो बेचेंगे? और पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट पर्पज से होता है। इन्वेस्टमेंट पर्पज का मतलब हुआ मिनिमम टेन होगा, मिनिमम टाइम पीरियड होगा होल्डिंग का तो पांच साल, और आप उसको एक साल में छह महीने में बेच कर जाएंगे तो कभी आप सोचिए पोर्टफोलियो में बड़ा पैसा नहीं बना पाएंगे। ऐसे बाजार में कई ट्रेडर हैं जो 25-25 साल से इस बाजार में हैं और कोई खास पैसा नहीं बनाया, क्योंकि उनको टाइम साइकिल को नहीं समझते। अब ये टाइम साइकिल क्या है? मिड कैप स्मॉल कैप में आपका फंड है, निकालिए लार्ज कैप में शिफ्ट कीजिए। अभी अगर बाजार में थोड़ा बहुत करेक्शन आने को होगा भी तो सबसे पहले कौन गिरेंगे बताइए? स्मॉल कैप गिर रहे हैं, मिड कैप गिर रहे हैं, ये बहुत तेजी से गिरेंगे। लेकिन जो नहीं गिरेंगे या सबसे कम गिरेंगे वो है H D F C bank. अब H D F C bank लोग खरीदने को तैयार नहीं। मैं बोल रहा हूं खरीदिए, तीन हजार बिकेगा। क्यों नहीं समझ आता है आप लोगों को कि अगले तीन से चार साल में अगर मैं बोलूंगा आपसे H D F C bank तीन हजार के प्राइस को टच करेगा, आपका पैसा नियर अबाउट डबल से ऊपर जा रहा है, ठीक है। मैं रिलायंस बोलता हूँ पाँच हज़ार बिकेगा, क्यों आप यहाँ पर नहीं खरीदारी कर रहे हैं? हीरो मोटो हुआ, इन्फोसिस हुआ, विप्रो, यहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। तो चलिए एक हम लोग एक आई ओपनर सेशन की तरह इसको लीजिए और आपको एक समझ आएगा कि कोई भी प्राइस जहां पर आपका इन्वेस्टमेंट हो या आप स्विंग के लिए देख रहे हो या अगले एक महीने में आपके ट्रेड प्लान क्या होने वाले हों वो देख रहे हो, तो मैं आपको डिटेल से ये वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा हो, लेकिन अगर आप लोग अंत तक रहेंगे तो मैं आपसे वादा करता हूं आप जो चीज़ें आज सीख कर जाने वाले हैं शायद ही आपने लाइफ में कभी एक्सपीरियंस की होंगी। सबसे पहली चीज़, जब आप टेलीग्राम ज्वाइन करते हैं, नीचे जो मैंने आपको बताया डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम जब आप ज्वाइन करते हैं तो मॉर्निंग में आपको कुछ कोट्स लिख कर देता हूँ। कोट्स लिखने का मतलब है मॉर्निंग में मैं आपको एक लर्निंग कोट देता हूँ जिसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी रहती हैं, उसको अगर आप पढ़ेंगे तो बहुत सारा कुछ आपको सीखने को मिलता है। हर रोज़ एक कोट आपको मैं देता हूँ। वहाँ पर मैं आपको एक कोट देता हूँ कि जैन से मार्च, जनवरी से लेकर मार्च तक प्राइस में, बाजार में खरीदारी के अवसर मिलते हैं, बाइंग अपॉर्चुनिटी, जिसको आप कहते हैं कि डिस्काउंट सेशन चल रहा है। बाजार में इसको कहा जाता है डिस्काउंट सेशन चल रहा है। डिस्काउंट सेशन का मतलब है कि ये समय खरीदारी का पीरियड कहा जाता है। अच्छा, ये जो बाइंग पीरियड है ये पता कैसे लगता है? देखिए, हम लोग बाजार में जो भी प्राइस एक्शन देखते हैं, अगर प्राइस को यहाँ पर मैं देख रहा हूँ तो मैं आपको कई बार टेक्निकल्स में समझाता भी हूँ, ये बात कई बार आपको बताता हूँ कि प्राइस को जब भी आप देखिए तो पिछले तीन दिन के प्राइस एक्शन ही कम से कम रिपीट होंगे। पिछले तीन दिन में जो बाजार में हुआ होगा वही कहीं ना कहीं दोहराया जाएगा। अगर आप पिछले तीन दिन के प्राइस को देखकर बैठेंगे तो वो चीज़ें आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगी ट्रेड करने के लिए लाइव मार्केट में। ये क्या है, हिस्टोरिकल डेटा से सीख रहे हैं ना कि आगे क्या होगा, पिछले डेटा से सीख रहे हैं आगे क्या होगा। तो जब आप पिछला डेटा देखते हैं तो आपको पता लगता है कि बाजार में, इंडेक्स में हर बार यही होता है कि नवंबर दिसंबर के आसपास हर साल एक करेक्शन की शुरुआत होती है और वो करेक्शन मार्च एंड तक, अप्रैल शुरुआत तक खत्म होता है। फिर एक रैली आती है, वो प्राइस को ऊपर लेकर जाती है और नवंबर दिसंबर के आसपास दोबारा एक करेक्शन की शुरुआत होती है। ये एक साइकिल है। ये साइकिल आज से नहीं है, ये साइकिल पिछले 15 से 18-20 साल का मैं आपको डेटा दिखा दूंगा और ऐसे ही है। चलिए मैं आपको एक सिंपल सा एक डेटा दूं। अगर मैं बोलूं 2008 लेहमन ब्रदर कोलैप्स के बाद से आज तक अगर आप देखेंगे तो हर बार यही साइकिल रिपीटेटिव मोड में दिखती है कि एक करेक्शन साइकिल जो कि जन और मार्च के बीच में आती है और फिर एक रिकवरी साइकिल जो अप्रैल से लेकर दिसंबर तक के बीच में कहीं ना कहीं आती है। ये कभी ना कभी हर बार सही होता है और कभी-कभी ये देखिए हर बार क्या होगा कि दिसंबर से करेक्शन की शुरुआत होगी, जैसे इस बार हुई, पिछली बार हुई, उसके पहले हुई, और कभी-कभी क्या होता है उस करेक्शन की शुरुआत हो जाएगी अक्टूबर से ही, है ना, तो प्राइस पहले ही गिरने लगेगा, तो रिकवरी भी जल्दी हो जाएगी, तो प्राइस वहां मार्च के आसपास कंसोलिडेशन कर कर हाई ब्रेक करेगा नियर अबाउट अप्रैल। तो ये सारी चीजें अभी टेक्निकल में मैं ये सारी चीजें प्राइजेशन में आपको समझा दूंगा। इसके साथ तो हमको ये समझने में आना चाहिए कि जब प्राइस में हमको एक करेक्शन फ़ेज़ मिल रहा है, खरीदने का अवसर, जो कि मैंने कहा मार्च से जैन से मार्च के बीच में मिलता है, दिसंबर से जैन, जैन से मार्च, इस तरीके से आपको ये सेशन मिलता है। इस बीच में खरीदारी के अवसर बाजार में मिलते हैं। जैसे कि अभी आप देखेंगे तो डिस्काउंट सेशन कहते हैं, ठीक है। अभी बाजार में डिस्काउंट सेशन है कि खरीदारी के अवसर है, सारे stock H D F C bank आपको सस्ते में खरीदने को मिल रहा है। जितने स्टॉक ज़्यादा ज़्यादा चल गए थे सारे स्टॉक, हीरो मोटो ने 5000 के हाई लगाए, दोबारा निचले स्तर पर खरीदने को मिल रहा है। विप्रो लगभग लगभग फोर्टी परसेंट डिस्काउंट पर मिल रहा है। ऐसे स्टॉक्स आपको ये डिस्काउंट सेशन में खरीदने को मिलते हैं। अच्छा, अब मैं क्या बोलता हूँ, ये जो साइकिल है इसका आइडेंटिफिकेशन, पहचान कैसे हो कि अब खरीदारी का अवसर आ रहा है। तो मैं बोलता हूं तीन औसत होते हैं, तीन औसत वीकली टाइम फ्रेम पर। सबसे पहले एक टाइम फ्रेम को समझेंगे, ठीक है। मैंने क्या बोला आपसे, अगर आप इस सीरीज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और लोगों के पास पहुंचाएंगे, तो मैं आपको मूविंग एवरेज का डिटेल बाय डिटेल एक एक सेशन देने वाला हूं, जहां पर आप बहुत सारी चीज़ों को एक एक करके सीखेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास इसको पहुंचाइए, सभी लोग बेहतर नॉलेज सीखे ना। जो चीज़ें हैं बाजार में, सभी लोग एक जगह पैसा लगाएंगे तो बड़ा पैसा बनता है। अभी बाजार में करेक्शन नहीं आ रहा है क्योंकि हम लोग एज अ रिटेलर एसआईपी के रूप में म्यूचुअल फंड्स को बहुत पैसा दे रहे हैं। तो बाजार में मिड कैप स्मॉल कैप गिर रहे हैं, लार्ज कैप में उनको तो कहीं ना कहीं पैसा लगाना है, वो तो वो लार्ज कैप में लगा रहे हैं इस समय। लार्ज कैप में एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है, तो लार्ज कैप में जब पैसा लग रहा है तो बाजार में करेक्शन नहीं आ पा रहा है। आप देख रहे हैं कितना बड़ा पावर है हम लोगों का, ठीक है। तो समझिए, वीकली टाइम फ्रेम पर तीन एवरेज, जिसको हम कहते हैं टीएमए। टीएमए होता है TRIPL MOVING AVERAGE, मतलब तीन मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर होंगे एक साथ। देखिए तीन लाइन जब एक साथ चलेंगी तो जब मान लेते हैं प्राइस बहुत तेजी से चलकर जा रहा है, ध्यान से समझ लीजिए पहले लॉजिक को, फिर मैं आपको प्राइस पे क्लियर करता हूं। देखिए मान लेते हैं ये प्राइस है, ध्यान से एक एक चीज को देखिएगा, ठीक है। ये प्राइस है, ये प्राइस इस तरीके से चलकर जा रहा है, ठीक है। अब ये जब प्राइस बढ़ता है तो तीनों औसत जो चलेंगे, एक देखिए औसत क्या होता है, छोटा एवरेज बड़े एवरेज को क्रॉस करता है, जिसको हम लोग क्रॉस ओवर बोलते हैं। अगर 10 दिन का औसत है तो वो 20 दिन के औसत को काटेगा बार बार, है ना। ये लॉजिक इसका क्या है, वो बहुत समय लगेगा, उस, उस पर हम लोग बहुत डिटेल में नहीं जाते हैं, बस एक छोटे से कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं कि शॉर्ट टर्म के एवरेजेस बड़े एवरेजेस को ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन करते हैं। तो जब एक रैली वन साइडेड आती है तो ये ब्रेकआउट होने के बाद इन एवरेजेस के बीच में गैप बनता है कि 10 का औसत सबसे पास चल रहा होगा। अगर आप देखेंगे तो इसके बाद 21 का औसत इससे थोड़ा सा दूर चल रहा होगा, 35 का औसत इससे दूर चल रहा होगा, ठीक है। तो इन एवरेजेस के बीच जब गैप रहता है तो वहां पर हम लोग अपनी खरीदारी बाइंग नहीं करते हैं, ध्यान से समझिएगा। जब इन औसतों के बीच में गैप रहेगा वहां पर हम लोग अपना इन्वेस्टमेंट या स्विंग के लिए प्लान नहीं करते। जो लोग पाँच छः आठ महीने के खरीदार है ना, उनके लिए बोल रहा हूं कि आज खरीदा, छः महीने बाद आपको अच्छा खासा मुनाफा चाहिए, पच्चीस चालीस पचास परसेंट बुक करना है अगर पोर्टफोलियो, तो ये तरीका अपनाइए।
यहाँ पर जब एवरेजेस के बीच गैप आ गया तो हम खरीदारी नहीं कर रहे हैं। अब क्या होगा, यहीं से एक प्राइस में क्या आएगा, प्राइस में कोई करेक्शन आएगा। करेक्शन आएगा तो सबसे पहले ये वाला एवरेज नीचे झुकेगा, फिर ये झुकेगा, फिर ये झुकेगा। ये एवरेज एक जगह आकर इस तरीके से एक दूसरे को कन्वर्जन कर रहे हों। कन्वर्जेंस आगे समझाएंगे क्या होता है। सिर्फ कन्वर्जन का मतलब है कि अभी तक ये सारे ऊपर चल रहे थे, अब 10 का एवरेज 21 के नीचे आने की कोशिश करेगा, 35 के नीचे आने की कोशिश करेगा, 21 का एवरेज 35 के नीचे आने की कोशिश करेगा। बेसिकली जब आप बड़े टाइम फ्रेम को ट्रेड कर रहे होते हैं तो बड़े टाइम फ्रेम में एक चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि प्राइस में करेक्शन एक शॉर्टर टर्म के लिए होता है और लॉन्ग रन लॉन्ग टर्म के लिए होता है। तो जब भी ये कन्वर्जेंस हो रहा होता है, इसका, इसको कहते हैं बाइंग अपॉर्चुनिटी। शॉर्ट सेलिंग का ये अपॉर्चुनिटी नहीं है, इसको हम लोग बोलते हैं बाइंग अपॉर्चुनिटी कि यहाँ पर एक्यूमुलेशन होगा। अब ये जो तीनों एवरेजेस के बीच में दूरी थी ये घटती है, क्रॉसओवर होता है। क्रॉसओवर होने के बाद ये फिर से लगभग लगभग ओवरलैप करने लगते हैं जब घूमते हैं। जब दोबारा यहाँ से बाइंग उठेगी इसी प्राइस में, नीचे से आकर ऊपर जाने की कोशिश होगी, तो ये ओवरलैप, ओवरलैप करते हुए टर्न अराउंड करते हैं। अब दोबारा प्राइस में रैली आएगी तो फिर इन तीनों के बीच में डिफरेंस आएगा, फिर डिफरेंस आएगा तो फिर कहीं ना कहीं से प्रॉफिट बुकिंग आएगी। तो ये साइकिल जो चलती है ये ईयरली बेसिस पे चलती है कि पहले तीनों एवरेजेस के बीच में बड़ा डिफरेंस आया, फिर तीनों ने एक दूसरे को ओवरलैप किया, फिर एक बड़ा डिफरेंस आया, फिर ओवरलैप किया, फिर बड़ा डिफरेंस आया। तो ये साइकिल ईयरली बेसिस पे चलती है। तो जो ये ओवरलैप होता है ना, ये ओवरलैप होता है जैन सेशन से मार्च सेशन के बीच में। बहुत ध्यान से सुनिए, देखिए ये बहुत जो मैं आपको चीज़ें सिखा रहा हूँ ये बहुत आसान चीज़ें नहीं है, ये आसानी से आपको कहीं सीखने को नहीं मिलने वाली, और बहुत प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। तो जो चीज़ें आप सीख रहे हो बहुत ध्यान से सुनिएगा एक एक पॉइंट्स को, कोशिश कीजिए कहीं नोट डाउन कर लीजिए इन चीज़ों को, है ना। ये लाइफ लॉन्ग आपके काम आएंगी। मैं एक बार सिखा रहा हूँ, आप जीवन भर इससे कमाने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए पहले हमको क्या करना है, सबसे पहले वीकली टाइम फ्रेम पर जाना है। वीकली टाइम फ्रेम पर जाने के बाद यहाँ पर हमको क्या करना है, अभी आपको ये प्राइस देखिए, अभी क्या है, आज का दिन है सैटरडे, तो सैटरडे को ट्रेडिंग व्यू के प्राइसेस में क्या चलते हैं, एडजस्टमेंट, सेटलमेंट होते हैं। तो सेटलमेंट की वजह से आपको ये ओपन प्राइस की तरह दिखेगा कि चार तीन परसेंट, ऐसा कुछ नहीं है। आप डेली आवरली टाइम फ्रेम पर आएंगे तो आपको वही क्लोजिंग दिखेगी छियालीस पाँच सौ तैंतालीस जो कि हुई है कल बाजार में, ठीक है। तो जब हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पर आ गए, अब वीकली टाइम फ्रेम पर आकर हमको क्या करना है समझिए, ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर मूविंग एवरेज पर जाना है, ठीक है, मूविंग एवरेज पर जाना है। अब मैं एक एक चीज़ को यथार्थ कर रहा हूं आपके सामने। यहाँ पर मैंने कहा टी एम ए को यूज कर रहे हैं, मतलब ट्रिपल मूविंग एवरेज। तो यहाँ पर देखिए मूविंग एवरेज ट्रिपल ये लिख कर आ रहा है, इसको यहाँ पर उपयोग किया आपने, यूज किया तो देखिए तीन लाइंस एक साथ बन गई। ध्यान से सुनिए एक एक कॉन्सेप्ट को, ठीक है। यहां पर मैंने क्या कहा, चौदह इक्कीस पैंतीस, चौदह का एवरेज इक्कीस को क्रॉस ओवर करेगा, सबसे छोटा एवरेज कौन सा है, चौदह का, फिर इक्कीस का, फिर पैंतीस का।
इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से सिंपल से मेथड को एक्सपोनेंशियल कर लेंगे। सिंपल टी एम को नहीं यूज करेंगे हम लोग, टी ई एम को यूज करेंगे, ठीक है। टी एम को यूज नहीं कर रहे हैं, trade triple simple moving average use नहीं कर रहे हैं, triple exponential moving average use कर। इससे क्या होगा बताइए? इससे मैं आपको बोलूं, इन तीनों एवरेजेस के बीच में जो लैग रहते हैं, दूरी ज़्यादा हो जाएगी, क्रॉसओवर में ज़्यादा आएगा, ये लैग दूर हो जाते हैं। इन लैग से बचने के लिए ऐसा हम लोग करते हैं कि ई एम आई यूज करें। तो यहाँ पर तीन एवरेज कौन से हैं? एक चौदह हफ्ते का, देखिए टाइम पीरियड कौन सा है, वीकली, तो एक चौदह हफ्ते का औसत है, एक है इक्कीस हफ्ते का औसत, एक है पैंतीस हफ्ते का औसत। तो देखिए चौदह हफ्ते की बाइंग अगर उठेगी तो प्राइस सबसे पहले इक्कीस हफ्ते के एवरेज को ब्रेक करेगा, फिर पैंतीस के एवरेज को ब्रेक करेगा। फिर अगर इतनी बाइंग हुई है तो प्राइस में क्या आएगा, वो डिमांड के इंपैक्ट से मोमेंटम आएगा तो प्राइस चल कर जाएगा। फिर कहीं प्रॉफिट बुकिंग होगी, फिर प्राइस नीचे आएगा, फिर क्रॉस ओवर करेगा। तो ये जो कन्वर्जेंस है कि प्राइस गिरने के बाद जहां ओवरलैप करेगा वहां खरीदारी बनती है। अब जरा हिस्टोरिकल डेटा चेक कीजिए, आइए मैं आपको दिखाऊं, बहुत ध्यान से देखिएगा, एक बार की बात नहीं है, मैं आपको पूरा डेटा चेक कराऊंगा, ठीक है, पूरा कंप्लीट, एक बार की बात नहीं कर रहा हूं। यहां पर आइए, हर बार मैं आपको यही दिखाऊंगा कि जो मैं आपको मॉर्निंग में कोट देता हूं ना टेलीग्राम पर, इसीलिए बोलता हूं टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग ज्वाइन कीजिएगा। वहां पर जो चीजें आपको मैं एक एक लाइन में लिखकर दे रहा हूं वो कितना महत्वपूर्ण है और कितना रिलायबल है। एक लाइन में बहुत बड़ी लर्निंग छुपी हुई है, ठीक है, उन चीजों को बहुत ध्यान दिया कीजिए। देखिए पहला करेक्शन हमको देखने को मिला, ये 2009 में खत्म हुआ। कब खत्म हुआ ये करेक्शन बताइए? ये नीचे टाइम लिखकर आता है, यहाँ पर देखिए 9 से 10, 10 से 11, 11 से 12, 12 से 13, 2014, 15, 16, ऐसे एक एक साल का साइकिल चल रहा है। यहाँ पे ये 2008 में लेहमन ब्रदर कोलैप्स हुआ, जो कि आपको पता है बैंकिंग का, बैंकिंग सेक्टर का सबसे बड़ा उस समय का क्राइसिस था, जिसकी वजह से हमारे इंडेक्स का लगभग लगभग 50-60% वहां से डिक्लाइन कर गया, 2009 तक प्राइस गिरा। अब ये देखिए जब यहां पर लास्ट लो लगे, ये समय देखिए, ये समय क्या है, ये समय नीचे लिखकर आ रहा है, देखिए 16 मार्च 2009, नियर अबाउट मार्च। ये डिस्काउंट सेशन 2009 का कब खत्म हुआ? 2000 मार्च 2009 में। यहां से रैली की शुरुआत हुई, रैली की शुरुआत होकर प्राइस देखिए चल कर गया और चल के जाने में हाई लगाया कहां, अक्टूबर के आसपास, देख पा रहे हैं अक्टूबर नवंबर के आसपास हाई लगाया। जितना गिरा था पिछले एक साल में पूरा रिकवरी कर गया इसी सेशन में, मार्च से लेकर अक्टूबर तक, ठीक है। उसके बाद अक्टूबर में क्या हुआ, प्राइस कंसोलिडेशन में गया, फिर गिरने लगा। और ये देखिए फेब मार्च में फिर ये लो लगाया। प्राइस को थोड़ा बड़ा करूं मैं, आराम से देखिए, तसल्ली से, ध्यान से, ध्यानपूर्वक, ठीक है। यहां पे प्राइस ने क्या किया, 2010 फेब के मार्च के आसपास फिर लो लगाए और फिर रैली की शुरुआत किया और फिर ये रैली एंड हो रही है, देखिए अक्टूबर नवंबर के ये हाई लग गए, नवंबर में हाई लगे, फिर प्राइस गिरा और गिरने पर देखिए ये लो कब लगा रहा है, फेब सेशन के आसपास लो लगा रहा है, फेब सेशन के आसपास लो लगा रहा है। अब प्राइस में दोबारा मार्च से टर्न अराउंड हुआ, ये अप्रैल के आसपास प्राइस हाइक पर गया, लेकिन इस साल ये रैली नहीं चल पाई। प्राइस में दोबारा एक करेक्शन आया और करेक्शन ये दोबारा खत्म हो रहा है। देखिए ध्यान से, ये जनवरी, फरवरी और ये जैन सेशन के आसपास ये यहाँ पर चल रहा है प्राइस, और चलने के बाद ये करेक्शन अभी खत्म नहीं हुआ। जो 2011 का करेक्शन था ये कंसोलिडेशन फेज था। ये देखिए मैं आपको बताऊँ, ये इतनी बड़ी बिकवाली के बाद लोअर लेवल से जो डिमांड उठी ना, वो एक्यूमुलेशन जोन ये बना। तो प्राइस में बड़ा डिप नहीं है, बड़ा करेक्शन नहीं, प्राइस ऊपर जा रहा है नीचे आ रहा है, ऊपर जा रहा है नीचे, ये करेक्शन फेज नहीं, एक कंसोलिडेशन फेज है नियर अबाउट हाई। यहाँ पर बड़ी डिमांड उठ रही है। ऐसा 2020 में भी हमारे साथ हुआ। देखिए यहाँ पर जब प्राइस में बड़ा करेक्शन आ गया एक बार, तो प्राइस ने तेजी से रिकवरी की, तो पहले एक ये बाइंग जोन चला, इस बाइंग जोन के बाद फिर डिमांड उठी और डिमांड से फिर प्राइस हायर लेवल की तरफ बढ़ गया। तो यहाँ पर ये वही सेशन चल रहे हैं। कौन से सेशन चल रहे हैं जो मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ पर ये करेक्शन की शुरुआत हुई। अब ये करेक्शन यहाँ पर देखिए एंड होता है जब, तब ये दोबारा हाई लगाता है। कब हाई लगाता है? मई जून के आसपास। फिर ये करेक्शन चलता है, करेक्शन एंड होता है सितंबर में, फिर दोबारा प्राइस ऊपर की तरफ बढ़ता है। अब यहाँ पे ये डिमांड उठी है जब ये हाई निकले, ठीक है। हाई जब निकले हैं तो प्राइस को आप बहुत ध्यान से देखिएगा, गौर से, ठीक है। जब हाई निकले तो प्राइस ने ये हाई लगाए, देखिए जैन दिसंबर जैन के आसपास। फिर प्राइस में करेक्शन आया। करेक्शन कब एंड हो रहा है? फेब मार्च में। रैली के बाद जब भी करेक्शन एंड होगा, जब प्राइस चलकर यहाँ इस जोन में प्राइस ने कोई बड़ा मोमेंटम दिया नहीं, तो प्राइस का ये कंसोलिडेशन फेज है, प्राइस में कोई बड़ा ट्रेंडिंग मोमेंटम नहीं। अब प्राइस ने जब मोमेंटम दिया, जब यहाँ पर दूरी बनती है तीनों के बीच में, यहाँ पर दूरी बनती है तीनों के बीच में, यहाँ कोई इस सेशन के बाद जब ये रैली एंड हुई, इसके बाद इस जोन में अक्टूबर के बाद कोई भी तीनों एवरेजेस के बीच में कोई बड़ा गैप बना ही नहीं। यहाँ पर गैप बना तो रैली आई, रैली के बाद करेक्शन एंड हो रहा है देखिए फेब मार्च में। फिर एक रैली आती है, रैली खत्म होती है अगस्त अक्टूबर में और दोबारा करेक्शन ये एंड होता है देखिए जैन के आसपास, ठीक है, जैन से मार्च के बीच में मैंने कहा डिस्काउंट सेशन खत्म होता है। फिर ये रैली आती है, रैली कहाँ खत्म होती है? जैन के आसपास, और ये सेशन खत्म होता है मार्च के आसपास। फिर एक रैली आती है, ये देखिए अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर में ये रैली खत्म होती है और ये दोबारा से आप देख रहे हैं करेक्शन फेज। यहाँ पर देखिए ये रैली फिर खत्म होती है इसी एरिया के आसपास। अब ये दोबारा से हाई ब्रेक नहीं कर पाया, फिर बड़ा करेक्शन, तो फिर वही रैली की शुरुआत हो गई। तो हर बार आप क्या देख रहे हैं कि प्राइस में जब भी बड़ा मोमेंटम होता है तो बड़े मोमेंटम के बाद जो करेक्शन आता है वो करेक्शन अगर एंड होता है तो जैन से मार्च के बीच में एंड होता है। इस पूरे एरिया को मैंने एक लाइन में कोट कर दिया आपके लिए, आसान कर दिया ना चीजों को। अब यहां पर जब आप खरीदारी करेंगे तो खरीदारी के लिए मैंने क्या कहा, ओवरलैप। ओवरलैप का मतलब है कि प्राइस में जब बड़े करेक्शन आ गए तो यहां पर देखिए जब एवरेजेस क्या करते हैं, कन्वर्जन ये होता है। कन्वर्जन बेसिकली घुमाव को समझिए आप एक लाइन में अगर समझना है। गिरता हुआ एवरेज धीरे धीरे अगर बाइंग आने लगी तो ऐसे ऐसे मुड़ने लगेगा, इसको कहते हैं कन्वर्जन। ये दूसरा एवरेज भी इसके साथ मुड़ने लगेगा, तीसरा एवरेज सबसे छोटा चौदह पीरियड का, ये भी इसके साथ मुड़ने लगेगा, ये सबसे पहले क्रॉस करेगा। जब ये एवरेज टर्न होने लगे तो इस जगह पर हमारी बाइंग बनती।
ये एवरेज भी टर्न हो रहे होंगे और प्राइस भी इसके ऊपर आ जाएगा। देखिए जब ये प्राइस गिर रहे थे यहाँ पर ये एवरेज टर्न होने लगे और प्राइस भी ऊपर आ गया एवरेज के ऊपर। यहाँ पर हमारी बाइंग बनी, बाइंग बनी तो प्राइस चल कर गया। नवंबर के आसपास देखिए ये इंडेक्स 5000 का index 9000 near about. Index double होने का मतलब समझते हैं आपके खरीदे गए स्टॉक दो दो गुना, तीन तीन गुना, चार चार गुना हो गए होंगे आराम से, ठीक है। अब यहाँ पर दोबारा से ये करेक्शन मिला। करेक्शन में देखिए इन तीनों के बीच में दूरी आई तो प्रॉफिट बुकिंग आया। प्रॉफिट बुकिंग के बाद दोबारा यहाँ पर प्राइस चला तो दोबारा चलने पर फिर ये हाई मिले। अक्टूबर नवंबर में फिर करेक्शन आया। करेक्शन के बाद यहाँ पर देखिए फिर ये ओवरलैपिंग हुई। ओवरलैपिंग में हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर अपने इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर दी। इन्वेस्टमेंट की शुरुआत की, प्राइस ऊपर जा रहा है लेकिन लो भी नहीं जा पा रहा है, मतलब हमारा इन्वेस्टमेंट यहाँ पर एक 2012 से लेकर 13 तक एक एक्यूमुलेशन जोन में रहा कि यहाँ पर हमको सिर्फ खरीदारी के अवसर मिले और बेचने के कोई अवसर नहीं मिले। फिर यहाँ पर देखिए ये क्या हुआ, कन्वर्जेंस दोबारा यहाँ पर देखने को मिला। कन्वर्जेंस देखने को मिला तो हमने पहले से ही खरीदारी कर रहे थे, वही खरीदारी इस बार उठकर एक बड़ी रैली में तब्दील हुई। फिर से देखिए ये इंडेक्स कहाँ से, हम लोग खरीदारी कर रहे थे छियानवे सौ से, इंडेक्स हो गई बीस हज़ार की, सोचिए डबल हो गया। हम लोग 12 से 13 के बीच में एक्यूमुलेशन करते रहे, 13 से 15, दो साल में इंडेक्स डबल हो गया और इंडेक्स डबल होने पर हमको एक बड़ा मोमेंटम मिला, ठीक है। तो यही एक खरीदारी का साइकिल है। तो अभी मैं कह रहा हूं ना टाइम टू बाई, अब टाइम टू बाई, अब कुछ लोग बोलेंगे कि ये तो टाइम टू बाई अगर है तो अभी प्राइस में बड़ा मोमेंटम आना चाहिए, बड़ा मोमेंटम। अब कुछ लोग बोलते हैं कि बड़ा करेक्शन आएगा, मोमेंटम तो छोड़िए, तो उनको मैं एक जवाब देता हूं सर, आइए प्राइस में सबसे पहले आया कीजिए, कुछ भी देखने जा रहे हैं ना तो सबसे पहले प्राइस को देखिए, उसके बाद कुछ और। हम लोग अब एक बार मंथली टाइम फ्रेम पर आ जाते हैं। आइए मैं आपको एक आई ओपनिंग सेशन दे रहा हूं। यहां पर क्या करना है, एक अपर ट्रेंड लाइन ड्रॉ होती है। अपर ट्रेंड लाइन क्या होती है, अगर प्राइस ऐसे ऐसे आगे बढ़ रहा है ना तो हम लोग क्या करते हैं, ये सभी स्विंग हाई को कनेक्ट करके ये बताते हैं कि प्राइस किस लेवल को टच करके गिरने की क्षमता रखता है, वो एक अनुमान लगा लिया जाता है। यहाँ पर अगर आप एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें इस तरीके से सभी लेवल्स को टच करते हुए, इस तरीके से ये लाइन यहाँ पर जाने वाला है, ठीक है। ये लाइन ड्रॉ हो गया। अब इस लाइन को ड्रॉ करके इस लाइन को छोड़ दीजिएगा, अभी हम लोग हैं कहीं पर, ये चौदह पंद्रह परसेंट ये सेटलमेंट का प्राइस है ना, इस वजह से दिख रहा है। यहाँ पर हम लोग पैंतालीस छः सौ के आसपास है, ठीक है। अब हम लोग ये लाइन ड्रॉ, एक बार सोचिए, मैं एक बार चार्ट को क्लीन करके दोबारा ये लाइन ड्रॉ करता हूँ जिससे आपको दोबारा में आसानी हो, कोई भी तकलीफ नहीं चाहता हूँ, ठीक है। यहाँ से देखिए 2008 से लेकर यहाँ तक हम लोगों ने एक लगभग लगभग लाइन ड्रॉ किया जिससे हमको एक अनुमान मिला कि हम लोग क्या रैली करने वाले हैं। तो ये हमको एक मिल गया। तो अभी हम लोग छियालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार यहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं, पैंतालीस छः सौ के आसपास, ठीक है, छियालीस छः सौ के आसपास, सॉरी। अब हमको क्या करना है, दोबारा से वीकली टाइम फ्रेम पर जाना है और ये देखना है कि अभी हम लोग किस साइकिल में हैं।
तो यहाँ पर अगर आप गौर करें तो जून से ये जब रैली उठी तो दिसंबर में एंड हुई, प्रॉफिट बुकिंग आया तो मार्च में ये खत्म हुआ, तो दोबारा रैली चलने की शुरुआत हुई। अब ये हाई यहाँ पर निकलने की कोशिश प्राइस बार बार कर रहा था जो कि नहीं निकला। तो ये कौन सा एरिया हुआ? ये सिमिलर टू एरिया है ये वाला एरिया जहां पर ये कंसोलिडेशन चल रहा था, जो आपने ये फेज देखा था, ये फेज। अच्छा, अगर यहाँ पर प्राइस में कोई प्रॉफिट बुकिंग नहीं हुआ, ध्यान से देखिएगा आप प्राइस को, यहाँ कोई प्रॉफिट बुकिंग तो हुआ नहीं, तो प्राइस कंसोलिडेशन में रहा, लेकिन ये ट्रेंड लाइन एक रेंज खोलती गई कि जब यहाँ से डिमांड उठेगी इतने समय खरीदारी के बाद तो इंपैक्ट ऑफ बाइंग प्राइस को कहाँ ले जाएगा, वही यहाँ पर हो रहा है। अगर आप गौर करें, अगर ये लाइन आप दोबारा इस तरीके से ड्रॉ कर लें, इतना ही ड्रॉ कर लीजिए, आसानी से समझ आ जाएगा क्या हो रहा है, ठीक है, इतना ही ड्रॉ कर लीजिए, इसी से समझ आ जाएगा। देखिए अभी क्या चल रहा है, प्राइस इस हाई को डिस्काउंट दे रहा है, लेकिन इस हाई को बहुत तेजी से नहीं निकल पा रहा है, इस हाई को, इस हाई को बहुत तेजी से ब्रेक नहीं कर पा रहा है, तो प्राइस यहीं पर रुकने की कोशिश कर रहा है। अब जब ये रुकने की कोशिश हो रही है ना, तो प्राइस यहां पर रुका रहेगा, रुका रहेगा और ये चल कर गया, मान लेते हैं इस साल रैली आई, अभी हम लोग कहाँ हैं, मार्च के आसपास है, तो ये डिस्काउंट सेशन का एंड होना चाहिए। अगर ये डिस्काउंट सेशन का छियालीस पाँच सौ पर एंड है, तो अगर रैली आई तो प्राइस कहां तक चल कर जाएगा बताइए, ये 25 खत्म होगा। तो इस लाइन को थोड़ा और आगे बढ़ाइए, इस लाइन को क्या कीजिए, थोड़ा और आगे बढ़ाइए इस तरीके से, ठीक है। अब जब 25 खत्म होगा तो बताइए ये एवरेज 25 खत्म होते होते कहां तक पहुंचते हैं, चौवन पचपन हजार तक पहुंचते हैं। मतलब अगर यहां से डिमांड उठी तो हमारा अगला टारगेट बैंक निफ्टी में क्या होगा, चौवन पचपन हजार के आसपास का टारगेट होगा, नियर अबाउट 9 से दस हजार पॉइंट की रैली, 9 से दस हजार पॉइंट की रैली। इसका मतलब है कि अगर बाजार में अभी कोई लास्ट स्विंग लो ब्रेक नहीं हो, जब तक जब तक बाजार 44,300 या 42,100, मैं आप, आपको एक लेवल बता रहा हूं, अब इस पे मैं चर्चा करूंगा तो बहुत समय लगेगा कि ये लेवल कैसे निकल कर आया, उतना समय हमारे पास नहीं है। तो अगर मैं, मैंने आपको एक सिंपल लेवल बता दिया, अगर बाजार अभी 42,100 के नीचे जब तक वीकली क्लोजिंग नहीं देता है तब तक हमारा अगला टारगेट 55,000 के आसपास रहेगा 2025 के एंड तक। हमको ये दो हज़ार ये पच्चीस का जो टाइम आएगा तो हमारा ये टारगेट रहने वाला है। ये कैसे पता लग रहा है? ये प्रीवियस डेटा बता रहा है, हम लोग नहीं कुछ कर रहे हैं। ये इन्वेस्टमेंट ऐसे ही होती है। ये बड़े लोग म्यूचुअल फंड्स हुए, ये बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट फर्म्स हुई, हेज कंपनीज हुई, ये सारा अपना पैसा ऐसे समय पर लगाती हैं और ये पीरियड ऑफ टाइम बताता है। ये पिछला इन्वेस्टमेंट पीरियड बता रहा है हमको कि हर बार यही हुआ है। यहाँ पर ये मार्च में एंड होता है, बार बार प्राइस अगस्त अगस्त अक्टूबर में हाई बनाता है, फिर ये यहाँ पर एंड होता है, देखिए मार्च जून जुलाई, फिर ये हाई बना रहा है। यहाँ पर आपने वही चीज़ देखी, ये नवंबर में खत्म हुई, फिर ये रैली यहाँ पर मई के आसपास शुरुआत किया, ये दिसंबर में खत्म हुआ, फिर ये यहाँ मार्च से शुरुआत किया। तो ये चीज़ें यहाँ पर रिपीटेटिव चलती हैं, एक दोहराव की प्रवृत्ति प्राइस में पाई जाती है, वही मैं आपको समझा रहा हूँ। तो यहाँ पर अगर प्राइस ने जब तक ये लो ब्रेक नहीं करता है तब तक जो लोग अपना पोर्टफोलियो बेच रहे हैं ना, वो लोग बाद में पछताइएगा। सर किस लिए पछताइएगा? कि ये मोमेंटम की शुरुआत होगी, प्राइस तिरपन चौवन पचपन हज़ार जाएगा और आप लोग कहीं ना कहीं इसी बाजार के भंवर में फंसे रह जाएंगे कि गिरेगा गिरेगा गिरेगा, जो कि होने वाला नहीं।
ठीक है। अब ये कन्वर्जेंस आप लोग छोटे टाइम फ्रेम पर भी इसको ट्रेड कर सकते हैं। देखिए छोटे टाइम फ्रेम पर सिंपल जो रूल मैंने आपको वहां बताया वही यहाँ पर प्राइस गिरते हुए जब दोबारा से टर्न अराउंड दिखाने लगे, घूम कर ये तीनों एवरेज ब्रेक करें और भाव भी इसके ऊपर आ जाए, तो यहाँ पर लॉन्ग करने की एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है। इसी तरीके से शॉर्ट करने के लिए ये तीनों एवरेज एक दूसरे को क्रॉस ओवर करें और यहाँ पर नीचे आ जाए, तो ये हर बार शॉर्ट करने की, हर बार सेल ऑन राइज की एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है, जिसको आप लोग ट्रेड भी बहुत अच्छे से करते हैं ना। जितनी बार ये आएगा आपके सामने उतनी बार ये बहुत बेहतर काम करता है। अब इस पर एक डिटेल सेशन मैं करूंगा, छोटे टाइम फ्रेम पर इसको कैसे ट्रेड करेंगे। अगर आप लोग वो डिटेल सेशन चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको बता दूं बायर और सेलर एवरेज कैसे निकालते हैं। अब मैं इसको हटा दूं, जैसे अभी आपसे पूछा जाए, ध्यान से सुनिएगा, अभी आपसे देखिए मैं बहुत सारी चीज़ें आपको एक साथ सिखाता हूँ सर, है ना, एक एक पॉइंट को क्लियर कर रहा हूँ, बहुत ध्यान से इन चीज़ों को समझा कीजिए, सीखा कीजिए। अब मैंने आपको जो इन्वेस्टमेंट का ये तरीका बताया, ये एक जगह के लिए नहीं है। आप बैंक निफ्टी मैंने बताया, निफ्टी के इंडेक्स को देखिए, IT sector को देखिए, सारे सेक्टोरल ग्रोथ चलती है ना हमारे यहाँ। मैंने आपको बोला मिड कैप स्मॉल कैप से पैसा लार्ज कैप में आएगा, क्या मेरा एनालिसिस बिल्कुल डेप्थ है, मैंने आपको बताया। ये तो मैंने बहुत छोटा सा आपको, अभी ये और इन डेप्थ जाता है। जब मैं क्लासेस करता हूँ, जब आप हमारी क्लासेस में आते हैं तो मैं आपको बताता हूँ, दो दो घंटे के सेशन में आपको बताता हूँ कि कैसे आप समझते हैं कि प्राइस अब किस लाइफ लाइफ लॉन्ग हाई पर जाएगा या कहाँ तक गिर सकता है। जब मैं आपको बताऊँ बयालीस हज़ार बयालीस हज़ार सौ का इंडेक्स था, नीचे आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको टेलीग्राम का मिले, लिंक मिलेगा, मैं वो वीडियो पिन करा दूंगा। तब मैं बोला था कि ये इन्वेस्टमेंट टाइम है, यहाँ पर बहुत बड़े बड़े इन्वेस्टर्स अपनी क्वांटिटी एक्यूमुलेट कर रहे हैं, ये प्राइस गिरेगा नहीं। दोबारा से वहीं से बयालीस हज़ार से अड़तालीस हज़ार के हाई लगे थे। अब दोबारा से मैं आपको यही बोल रहा हूँ, जब तक स्विंग लो नहीं जाते हैं, बयालीस हज़ार सौ के नीचे एक वीकली क्लोजिंग नहीं मिलती है, तब तक जो लोग पोर्टफोलियो बेच रहे हैं ना सर, रिग्रेट करेंगे, पछताइएगा आप लोग बाद में, ठीक है। प्राइस में नो डाउट एक बिकवाली आनी चाहिए, बड़ा मोमेंटम मिला है हमको कोविड के बाद, बहुत बड़ी रैली मिली है, एक बिकवाली आनी चाहिए, लेकिन वो समय कौन सा होगा वो हम लोग नहीं तय कर सकते। तो हमारा काम है बाजार में इन्वेस्टेड रहना, ना कि अपना पैसा बाहर कर लेना, ठीक है। बाजार का काम है उतार चढ़ाव करना। इतने बड़े बड़े लोग आकर ये चीज़ आपको समझा रहे हैं तो, तो उनकी तो सुनिए कम से कम। देखिए यहाँ पर क्या है, मैं बोलता हूँ इस सेलर का औसत बताइए और इस बायर का औसत बताइए। अगर मैं इस बायर का एवरेज सबसे पहले आपसे पूछूं तो मैं बोलूंगा जहां से प्राइस टर्न अराउंड हुआ, मतलब स्विंग लो, यहां से प्राइस गिरते गिरते टर्न अराउंड हुआ, यहां से लेकर यहां तक टोटल नंबर ऑफ कैंडल्स आपको काउंट करनी होती है। टोटल नंबर ऑफ कैंडल्स ऐसे आपने काउंट कर लिया, काउंट करके आपको पता चला टोटल 78 बार्स। तो इस बायर का एवरेज यहाँ पर देखिए क्या आएगा, यहाँ पर मूविंग एवरेज सबसे पहले हमको प्लॉट करना है। मूविंग एवरेज में गए और यहाँ लगाया, देखिए कितना इफेक्टिव होता है, यही बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको बताया और कितना इफेक्टिव है यहीं पर पता लग जाएगा। देखिए अभी पिछले दो सेशन पहले हम लोग शॉर्ट ट्रेडिंग कर रहे थे, हमारे कम्युनिटी ट्रेडर्स ट्रेड प्लान करते हैं, जो रेगुलर आप टेलीग्राम पर ट्रेड्स देखते हैं ना, वो हमारे कम्युनिटी ट्रेडर लाइव मार्केट में करते हैं, जो मैं उनको कराता हूँ। तो वहाँ पर हम लोग बयालीस दो सौ को एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह देखते थे, फिर प्राइस ब्रेक हुआ तो हम लोगों ने शॉर्ट सेलिंग किया, रिटेस्ट हुआ, फिर शॉर्ट सेलिंग किया। क्यों? हमको पता है ये बायर का औसत है, पहले तो जल्दी ब्रेक नहीं होगा। एक बार भी जब पहली बार कोई प्राइस टेस्ट करता है किसी सब एक एवरेज के ऊपर अगर भाव चल रहा है तो उसका औसत भाव एक सपोर्ट लेवल है। तो प्राइस जब उसको फर्स्ट टाइम टच करे तो वो सपोर्ट लेवल बहुत अच्छे से काम करता है। वो सपोर्ट लेवल पहली बार इसको टेस्ट किया अनटेस्टेड जोन, तो प्राइस को बहुत तेजी से धक्का लगा, लेकिन सेलर बहुत स्ट्रॉन्ग थे, प्राइस को बहुत ऊपर नहीं जाने दिए। दोबारा प्राइस को ब्रेक डाउन कराया, इन इनसाइड कैंडल बनाया, लो ब्रेक कराया, तो एक रैली दिया, रिटेस्ट कराया, रिटेस्ट पे शॉर्ट सेलिंग दिया, फिर रैली दिया। तो ये सारी चीज़ें, ये बायर एवरेज था, इस वजह से ये बायर का औसत था, बायर का औसत ब्रेक हुआ तो प्राइस गिर रहा है। अब हम फर्दर मोमेंटम हायर साइड कब देखेंगे? जब बाजार सैंतालीस हज़ार दो सौ के ऊपर आ जाएगा तब। इसका अगर बैंक निफ्टी का अगले हफ्ते के लिए डिटेल एनालिसिस चाहिए तो मुझे, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं अगला शाम का सेशन एक बैंक निफ्टी का अभी अगले हफ्ते आपको क्या व्यू रखना चाहिए, कौन सी ट्रेड्स प्लान करनी चाहिए, इसके लिए एक डिटेल एनालिसिस वीडियो आपके लिए ले आऊँगा। चलिए आज के लिए पर्याप्त है। कोई डाउट रह गया हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और टेलीग्राम से जुड़ना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। धन्यवाद।